बिहार में शराब बंदी को लेकर नीतिश शरकार के कानून को हाई कोट में रोक लगने के बाद सुप्रिम कोट से राहत मिली है नीतिश शरकार को सुप्रिम कोट से मिली ये राहत बहुत बड़ी है बिहार में शराब बंदी पर दिये गए पटना हाई कोट के फैसले पर सूप्रीम कोट ने इसके साथ ही केंदर सरकार और शराब कमपनियों को नोटिस जारी किया है पटना हाई कोट ने 30 सितंबर को राज्जे सरकार की अधिसूचना को निरस्त किया था जिसमें राज्ये में शराब की विक्री और इसे पीने पर पाबंदी लगाई गई थी कोर्ट ने इसे असमवेधानिक बताया था पटना हाई कोर्ट ने बिहार सरकार द्वारा शराब बंदी को लेकर किये गई सजा के एलान को अनुचित बताते हुए इसे गैर कानोनी करार दिया कोर्ट ने उत्पाद विभाग के कानोन में जो संशोधन किया था उसे भी गलत करार दिया पिछले कई महिनों से शराब बंदी कानोन को लेकर राजनेतिक आरोप प्रत्यारोप का दोर जारी था ऐसे में सूपरिम कोर्ट की रोग नितिश सरकार के लिए सुकून वाली हो सकती है